Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो जो है ये मोबाइल पर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ और क्यों रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसके पीछे का रीज़न ये है कि एक हमारे व्यूअर हैं जिन्होंने कहा है कि पीएमटी जैसे फॉर्मूले को जब वो मोबाइल पे चला रहे हैं तो कुछ और आंसर आ रहा है। जैसे ये डब्ल्यू पी एस ऑफिस आप मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं और इस पे जो सिस्टम पे चला रहे हैं तो कुछ और आंसर आ रहा है। तो ऐसा नहीं होता है। जैसे मैं इसी चीज़ को अभी सिस्टम पे भी करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले is equal to लगा लेते हैं और is equal to लगाने के बाद जैसे मान लीजिए कि एक लाख रुपए की स्कूटी है और आप गए स्कूटी खरीदने, स्कूटी खरीदने गए तो आपके पास चालीस ही हजार रुपए है। तो वहां पर बैठे होते हैं फाइनेंसर जो कहते हैं कि कुछ एक्स्ट्रा पैसा देंगे किश्तों के माध्यम से तो हम जो है आपकी गाड़ी फाइनेंस कर देंगे और महीने महीने में आप चुका दीजिएगा, ठीक है। तब तक के लिए आप जो भी पैसा है हमें दे दीजिए। तो यहाँ एग्जाम्पल के लिए मैंने चालीस हजार रखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमको सबसे पहले is equal to लगाना है तो लगा लेते हैं is equal to और फिर यहाँ लगाइएगा पीएमटी फॉर्मूला। तो ये हो गया पीएमटी, पीएमटी फॉर्मूला लगा लिया हमने, ब्रैकेट को ओपन किया और जैसे ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट आता है। तो ये है हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट हम ले लेते हैं, सेलेक्ट करते हैं, तो ये हो गया। अब यहाँ पर हमको अपॉन लगाना है और इसको ट्वेल्व से डिवाइड करना है क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं, that's why, ठीक है। यहाँ पर कॉमा लगाना है और कॉमा लगा करके क्या करना है, एनपीईआर यानी नंबर ऑफ पीरियड सेलेक्ट करना है। तो ये नंबर ऑफ पीरियड हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ट्वेल्व से। तो ये ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया, फिर कॉमा लगाएंगे और कॉमा लगाते ही हमें क्या करना है, पीवी यानी प्रेजेंट वैल्यू देखनी है। तो स्कूटी की प्रेजेंट वैल्यू तो एक लाख रुपए है, लेकिन हमने डाउन पेमेंट भी किया हुआ है तो उसको माइनस कर देंगे यहाँ से। तो ये कर दिया माइनस, यहाँ पर देखिए ये यहाँ पे माइनस किया, एक मिनट, ये देखिए यहाँ पर इसको हटाता हूं और यहाँ पर ये चालीस हजार रुपए को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे बी फोर सेल एड्रेस आ जाएगा। और अब चूंकि हम महीने के स्टार्टिंग से ब्याज कैलकुलेट करेंगे तो इसीलिए यहाँ पे जीरो लिखेंगे, अदरवाइज हम वन लिखते हैं, ठीक है। अब इसको बंद करके और एंटर करना है और आप देखेंगे कि यहाँ पर आपका जो एक महीने का ब्याज है वो ब्याज सहित रुपया जो है कैलकुलेट होके आ गया है, यानी दो हजार छह सौ पैंतालीस रुपये। और इतना ही आपके सिस्टम में भी आएगा। तो आइए एक बार सिस्टम में भी देख लेते हैं।
अब आते हैं सिस्टम पर। तो देखिए यहाँ पर पीएमटी का फॉर्मूला लगा रहा हूँ, सेम रेट है। देखिए एक लाख रुपए यहाँ पर भी है, दो साल की बात है, साढ़े पांच परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, यहाँ पर भी वही चीज। और यहाँ पर देखिए करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर भी कह रहा है रेट, तो रेट हमारा है पांच दशमलव पांच जीरो परसेंट। क्योंकि हमको महीने का देखना है, एक महीने का, तो इस, इसके लिए हम बारह से डिवाइड करेंगे, कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे कह रहा है एनपीआर यानी नंबर ऑफ पीरियड, तो दो साल है, और चूंकि बारह महीने का देखना है तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे, कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद आपको क्या करना है, पीवी यानी प्रेजेंट वैल्यू है एक लाख रुपए, लेकिन हमने कुछ दिया भी तो है तो उसको माइनस कर देते हैं, चालीस हजार जो दिया है माइनस करके यहाँ पे कॉमा लगा के स्टार्टिंग से ब्याज कैलकुलेट करना है तो एंटर करेंगे। तो देखिए सेम वही चीज छब्बीस सौ पैंतालीस रुपए चौहत्तर पैसे वहां पर भी आ रहे थे और यहां पर भी, तो दोनों सेम आ रहा है, देख सकते हैं ना, यहां पर आ रहा है दोनों सेम, ठीक है। तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में आप कर सकते हैं। तो जो भी कंफ्यूजन होगी वो दूर हो गई होगी, ठीक है। फिर भी कोई दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक है। Thank you for watching.